मैं अनेक अनेक शुब कामनाई देता हूँ साथियों, आज एक और बहुती पावन अउसर है बहुती प्रेरणा का दीन है आज छत्रपती सिवाजी महराज की जन्मजेंती है मैं सभी देशवासियों को छत्रपती सिवाजी महराज की जन्मजेंती पर बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ गुर्देव रविंदरनाट टेगोर जी ने भी सिवाजी उत्षब नाम से बीर सिवाजी पर एक कभीता लिखी थी उन्होंने लिखा था कौन दूर शताब देर कौन दूर शताब देर कौन एक अख्यात दिबसे नाही जानी आजी मनार्थार कौन शोयले एरंडेर अंधकारे बसे हे राजा सिवाजी तब भाल उद्यासियाए भावना तैत प्रभावत ऐसे चिल नामी एक धर्म राज्य पाशे एक धर्म राज्य पाशे खंड चिन विक्षिप्त भारत बंधे दिबामी यानि एक सताबदी से भी पहले किसी एक अनाम दिन मैं उस दिन को आज नहीं जानता किसी परवत की उंची चोटी से किसी घनेवन में ओ राजा सिवाजी क्या ये विचार आपको एक बिजली की रोश्री के तरह आया था क्या ये विचार आया था कि चिन भिन इस देश की धर्ती को एक सुत्र में पिरोना है क्या मुझे इसके लिए खुद को समर्पित कर रहा है इन पंक्तियों में छत्रपती वीर सिवाजी से परणा लेते हुए भारत की एक ताँ भारत को एक सुत्र में पिरोनों का आवान था देश की एकता को मजबूत करने वाली इन भावनाओं को हमें कभी भूलना नहीं है पल पल जीवन के हाँ